जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 मई और 12 मई 2021 के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में, फिर वो आपकी शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, करियर हो, आपका प्रेम जीवन हो, पारिवारिक जीवन हो। तो आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है, हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसको दबा दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर दें, इससे क्या होगा कि जब भी वीडियो आएगी तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की बात कर लेते हैं। अभी जो 11 मई का दिन है ये मंगलवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है। अब यहाँ देखिए, जब भी अमावस्या तिथि मंगलवार के दिन आती है तो उसको भौमवती अमावस्या कहते हैं और काफ़ी दिनों के बाद ये भौमवती अमावस्या आई है, तो इसका महत्व बहुत अधिक होता है। अब इस दिन भरणी नक्षत्र रहेगा, सौभाग्य नाम का योग बनेगा और पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनने वाला है। अगले दिन भी सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा। इस दिन चंद्रमा मेष राशि में है, सूर्य भी मेष राशि में है, दोनों की युति हुई है और सूर्य का नक्षत्र परिवर्तन होगा इस दिन। दोपहर में सूर्य भरणी नक्षत्र से निकलकर कृतिका नक्षत्र में आ जाएंगे। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। अब 12 मई का दिन, तो ये बुधवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है, कृतिका नक्षत्र है, शोभन नाम का योग बनेगा और पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेगा। चंद्रमा सुबह को ही राशि बदलकर मेष राशि से वृषभ राशि में चले जाएंगे, जहां पहले से ही तीन ग्रह मौजूद हैं। अब मेष राशि से निकलकर वृषभ भी, वृषभ में चंद्रमा भी और पहुंच गए तो चतुर्ग्रह योग बन गया, यानी राहु, चंद्र, शुक्र और बुध, ये चार ग्रह एक साथ बैठ गए हैं। अभिजीत मुहूर्त इस दिन का कुछ नहीं है, लेकिन सर्वार्थ सिद्धि योग है तो अभिजीत मुहूर्त की उतनी ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सर्वार्थ सिद्धि योग अपने आप में ही एक सिद्धि योग होता है। तो अब किस तरह से आपकी दिनचर्या में परिवर्तन होंगे, तो देखिए, एक तो अब आपके पास अपनी सेहत, अपने रंग रूप को सुधारने के लिए पर्याप्त समय होगा, यानी आप किस तरह से खुद को फिट रख सकते हैं, किस तरह से अच्छे दिख सकते हैं, इस तरफ आप ज़्यादा ध्यान देंगे। रंग रूप को निखारने का काम हुआ और कुछ अपनी सेहत को किस तरह से आप अच्छा रख सकते हैं, खाने पीने पर ध्यान देना, तो इस चीज़ को आप ज़्यादा महत्व देंगे। वैसे तो अपना पैसा दूसरों को देना किसी को पसंद नहीं होता, लेकिन आपके पास अगर कोई ज़रूरतमंद व्यक्ति आता है और आप देने के लायक हैं तो निश्चित रूप से थोड़ा सा कुछ दान करके आप सुकून का अनुभव कर सकते हैं और सामने वाले व्यक्ति की मदद कर सकते हैं।
आपकी निजी ज़िंदगी के बारे में कुछ दोस्तों से अच्छी सलाह मिलेगी, मुमकिन है वो सलाह बहुत पसंद आएगी। और ऐसी भी स्थितियां हैं कि आंखें किसी से चार हो जाएं, ऐसा भी कुछ लोगों के लिए बना हुआ है। आपका सामाजिक दायरा भी बढ़ेगा, समाज के लोगों के साथ अच्छा उठना बैठना भी होगा। और देखिए, आपके ऑफिस में जिसके साथ आपकी सबसे कम बनती है उससे आपकी बड़ी अच्छी बातचीत होगी इन दो दिनों में। यानी कोई ऐसा व्यक्ति जो आपके कार्यालय में, आपके ऑफिस में होता है, जिससे आपकी बनती नहीं है या आपकी बातचीत ही नहीं होती है, उससे बहुत अच्छी बातचीत होने वाली है। और ये काफ़ी देखिए ऐसी स्थिति बन जाती है। प्रेम जीवन की बात करें तो इस दिन प्रेम जीवन में आपको कोई पर्याप्त समय नहीं मिल पाएगा और ये शिकायत आपको ज़रूर सुनने को मिलेगी। बाकी कोई पुराना दोस्त मिल सकता है, चाहे वो सोशल मीडिया के थ्रू हो, और पुराने किस्से याद आएंगे, यादगार किस्से आप एक दूसरे को सुनाने वाले हैं, जिसकी वजह से ये दिन बड़ा अच्छा होने वाला है। लेन देन और निवेश के मामले में कोई नई प्लानिंग कर सकते हैं। आपके आसपास काफ़ी चहल पहल होगी, बस आपको एकाग्रता आपको बनाकर रखनी है, क्योंकि ऐसी स्थिति भी हो सकती है एक साथ कई काम संभालने पड़ जाएं। परिवार के सभी सदस्यों का ध्यान भी रखें। देखिए, काम और मेहनत दोनों ज़्यादा रहेगी, लेकिन सफलता भी मिलेगी। प्रेम मोहब्बत के लिए अच्छा दिन है, जीवन साथी के साथ बिताने के लिए भी अच्छा दिन है। जो कोई तनाव चल रहा था उस तनाव से मुक्ति मिलेगी। और इस चीज़ का आप अनुभव कर पाएंगे कि आपके जो वैवाहिक जीवन है उसमें प्रेम को जब हम दर्शाते हैं, प्रेम को जब हम दिखाते हैं तो उसका कितना महत्व होता है। देखिए, आप किसी से प्रेम करते हैं तो चाहे वो आपके माता-पिता के प्रति हो, भाई-बहन के प्रति हो, आपके जीवन साथी के प्रति हो या प्रेमी के प्रति हो, जब तक आप उस प्रेम को दर्शाएंगे नहीं तब तक तब तक सामने वाले व्यक्ति को पता नहीं चलेगा। इसीलिए प्रेम को दर्शाना पड़ता है, कोई आपके अंदर जाकर नहीं देखेगा। तो इसीलिए अपनी बातों को एक्सप्रेस करते रहना चाहिए बीच बीच में, जो आप बताना चाहते हैं, जो आपके अंदर है, उसको समय समय पर आपको निकालते रहना चाहिए। 12 मई का दिन, पहले 11 मई का दिन देखिए, इस दिन भौमवती अमावस्या भी है और इस दिन उन लोगों के लिए बहुत अच्छा समय है जो कर्ज मुक्त होना चाहते हैं, जिन्होंने कर्जा लिया हुआ है, लोन लिया हुआ है और चुका नहीं पा रहे हैं, क्योंकि व्यापार नहीं चल रहा है, नौकरी नहीं है, कुछ भी ऐसे कार्य नहीं चल रहे हैं। अब जब तक काम नहीं चलेगा, जब तक कर्ज नहीं चुकाया जा सकता। इसके लिए आपको भौमवती अमावस्या के समय उपाय करना चाहिए। इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाकर डाली है, आप यूट्यूब पर जाकर देख सकते हैं हमारे चैनल पर। तो इस, क्योंकि इस दिन कर्ज मुक्ति के लिए उपाय किए जाते हैं जो बहुत उत्तम होते हैं, तो वहाँ से आप उनसे देखें और उपाय को ज़रूर करें। बाकी 12 मई का दिन जो होगा, माता पिता की सेहत खराब थी तो उसमें सुधार होगा।
परिश्रम बहुत अधिक रहेगा। हो सकता है परिश्रम ज़्यादा करना पड़े और फल कम मिले, लेकिन समय अच्छा है, शुभ समय है। चतुर्ग्रही योग है, अगले दिन पंचग्रही योग भी बनेगा, उसका बेनिफिट भी देखने को मिलेगा। एक चीज़ का ध्यान रखें, नकारात्मक विचारों से बचे रहें। नकारात्मक विचार आपको चारों तरफ से घेर लेते हैं तो आप ना तो आगे बढ़ सकते हैं, ना स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, ना पारिवारिक स्थितियां अच्छी रहेंगी, ना कार्य करने के लिए मन करेगा। इसलिए ऐसी चीज़ों से दूर रहें। परिवार के साथ ज़्यादा समय बिताएं, क्योंकि वो आपके अंदर एक ऊर्जा भरता है। आर्थिक रूप से सोच समझ कर निर्णय लेंगे तो बिल्कुल सही साबित होगा। कोई बड़ा कार्य करने के लिए परिवार से जुड़े मामले आपके संपन्न हो सकते हैं। आपका परिवार में आनंद रहेगा, उत्साह का वातावरण रहेगा, मन भी प्रसन्न रहेगा, स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। बीमार व्यक्ति कोई परिवार में है उसकी तबीयत में भी सुधार होगा, तो काफ़ी अच्छा समय आपके लिए रहने वाला है। कार्य में सफलता भी होगी, यश भी मिलेगा। और प्रेम संबंध की जहाँ तक बात है कि प्रेम संबंध, पारिवारिक संबंध, दाम्पत्य जीवन, तो वो भी अच्छा रहेगा। और अकेले लोग जो हैं उनको तो किसी से मिलने का योग भी बना हुआ है, आप चाहे वो सोशल मीडिया के थ्रू ही क्यों ना मिले आप। कुछ रिश्ते ऐसे हैं जो भले ही रिश्ते जीवन भर ना बन सकें, लेकिन वो दोस्त बनकर आपको जीवन भर याद रहते हैं। कुछ ऐसे ही दोस्तों से आपको मिलकर खुशी होगी और कुछ अच्छे अवसर जो आपको प्राप्त होंगे उनको खोने से बचें। ऐसे अवसर कुछ प्राप्त हों अगर कि हाँ ये अवसर ऐसा है, इसको मुझे एंजॉय करना चाहिए, या ये अवसर आपके लिए ही बना है, तो ऐसे अवसरों को बिल्कुल ना खोएं। जहाँ तक स्वास्थ्य की बात है, गलत खाना खाने से बचें, व्यायाम करें, नकारात्मक विचारों से दूर रहें और जो भी पौष्टिक आहार हैं उनको लेना शुरू करें, जिससे आप खुद की जो इम्यूनिटी है उसको स्ट्रॉन्ग कर सकें, इम्यूनिटी विकसित कर सकें। जितना ज़्यादा आप अपनी खाने पीने पर ध्यान देंगे उतना ज़्यादा आप पॉजिटिव भी रहेंगे, ऊर्जावान भी रहेंगे और आप स्ट्रांग भी रहेंगे। बाकी घर वालों का भी ध्यान रखें, जितना संभव हो सके घर से बाहर कम निकलें, अपने घर में सुरक्षित रहें और अपने काम पर ध्यान दें, परिवार पर ध्यान दें। दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।